तो पिछला क्लास में हम लोग पढ़े हुए थे physical property of alcohol, phenol and ether. तो ALCOHOL PHENOL और ईथर का जो फिजिकल प्रॉपर्टी हम लोग पढ़े हुए थे उसमें आपको बताया गया था कि अल्कोहल और फिनॉल जो है कि कैसे बॉइलिंग पॉइंट ALCOHOL PHENOL का कैसे निर्भर करता है और जो है कि कौन-कौन से फैक्टर पर निर्भर करता है, उस पर कुछ क्वेश्चन भी बनाया बताया गया था आपको। अब आपके बुक में कुछ क्वेश्चन दिया गया, आइए उसको दिखाते हैं। उसी आधार पर इस क्वेश्चन को आप लोग को बनाना है। तो यह क्वेश्चन क्या है तो इसमें देखेंगे हम लोग। तो यहाँ पर एग्जाम्पल ग्यारह दशमलव तीन यहाँ पर लिखा हुआ है, एग्जाम्पल ग्यारह दशमलव तीन, इसको गौर से देखेंगे। एग्जाम्पल ग्यारह दशमलव तीन, तो एग्जाम्पल ग्यारह दशमलव तीन में जो है कि आपको क्वेश्चन दिया गया है, जिसको लैंग्वेज में लिखा गया है, इसका बॉइलिंग पॉइंट पूछा जा रहा है कि इसको बॉइलिंग पॉइंट किसका जो है कि ज़्यादा होगा उसको अरेंज करें। तो आप लोग इस क्वेश्चन को बनाएंगे कि किसका बॉइलिंग पॉइंट अधिक होगा और उसको अरेंज करेंगे। इसमें है क्या, आपको दो क्वेश्चन है। पहला जो है कि पेंटेन वन ऑल है, इसमें पहला क्वेश्चन में चार पांच क्वेश्चन जो कि कंपाउंड उनको अरेंज करना है, अरेंज करने के बाद फिर देखकर बनाना है। फिर दूसरा क्वेश्चन है, तो यह जो बॉइलिंग पॉइंट पर आधारित कुछ क्वेश्चन है जिसको आप लोग को बनाना है। तो चलिए इसको हम बना ही देते हैं। तो एग्जाम्पल ग्यारह दशमलव तीन है, तो आप लोग जो बनाएंगे तो बनाने के बाद उसको आप लोग मिला लेंगे। तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं एग्जाम्पल ग्यारह दशमलव तीन, ग्यारह दशमलव तीन जो है कि यह जो एग्जाम्पल है इसी आधार पर आपको क्वेश्चन दिया गया है। तो इसमें आइए इसमें लिखते हैं हम लोग दो क्वेश्चन है। तो पहला जो क्वेश्चन है उसको पहले बनाते हैं, उसके बाद हम लोग दूसरा क्वेश्चन बनाएंगे। तो एग्जाम्पल जो है कि आपको यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं एग्जाम्पल ग्यारह दशमलव तीन में जो है कि आपका पहला क्वेश्चन में चार पांच क्वेश्चन का नाम लिखा हुआ है। पहला क्वेश्चन का नाम है पेंटेन, पेंटेन वन ऑल, दूसरा ब्यूटेन वन ऑल, तीसरा जो है कि ब्यूटेन टू ऑल, चौथा इथेनॉल, पांचवा प्रोपेन वन ऑल और छठा मिथेनॉल है। इन सभी का स्ट्रक्चर इसके सामने यहाँ पर हम बनाए हुए हैं ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाए। तो इसका बॉइलिंग पॉइंट बना बताना है कि किसका अधिक होगा और इसको अरेंज करना है। तो बॉइलिंग पॉइंट जो है कि आपको को प्रभावित करने वाले तीन फैक्टर होते हैं। वो पहला फैक्टर है आपको मॉलिक्यूलर वेट, दूसरा स्ट्रक्चर और तीसरा हाइड्रोजन बॉन्ड, यह आपको पिछले वीडियो में बताया गया था। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो सबसे पहला जो फैक्टर है मॉलिक्यूलर वेट, हम लोग उसी पर काम करते हैं क्योंकि सभी में ऑक्सीजन उपस्थित है तो सभी कंपाउंड हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा, तो यह हाइड्रोजन बॉन्ड पर नहीं बनेगा। तो जो है कि अब आते हैं मॉलिक्यूलर वेट। तो मॉलिक्यूलर वेट देखेंगे तो यहाँ पर चार कार्बन का आपको यह शुरू वाला कंपाउंड है आपको पेंटेन वन ऑल। तो देखिए पेंटेन वन ऑल अभी नहीं लिख पाए, अभी हम लिखते हैं पेंटेन वन ऑल। तो एक दो तीन चार, एक यहाँ पर पाँच, यहाँ पर अल्कोहल लिख दी है। यहाँ पर सभी जगह जो है कि एच रहेगा। तो यह आपको हो गया पेंटेन वन ऑल। तो यह जो आपको पेंटेन वन ऑल है, इसमें आप देखेंगे तो पेंटेन वन ऑल में इसमें पाँच कार्बन है और इसमें चार कार्बन है, इसमें भी चार कार्बन है और इसमें आपको तीन का दो कार्बन है, इसमें तीन कार्बन या एक कार्बन। तो सबसे ज़्यादा कार्बन का कंपाउंड कौन सा है? तो पेंटेन वन ऑल है। तो इसका मोलेकुलर वेट सबसे अधिक होगा, इसीलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि इसको तोड़ने में अधिक एनर्जी की आवश्यकता होगी, इसमें वंडरवाल फोर्स भी अधिक होता है और इसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होता है। तो इन, इन सभी कारण इसको तोड़ने में, इन सभी कारणों से इसको तोड़ने में अधिक ऊर्जा खर्च होगा, इसीलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे अधिक होगा। तो सबसे अधिक किसका बॉइलिंग पॉइंट हो जाएगा? तो सबसे अधिक बॉइलिंग पॉइंट हो जाएगा आपको ए नंबर का। क्यों अधिक होगा? क्योंकि इसका जो है कि मोलिकुलर वेट सबसे अधिक है। अब आते हैं यह, यहाँ पर दो जो क्वेश्चन है, ब्यूटेन वन ऑल और ब्यूटेन टू ऑल, तो इन दोनों का मोलिकुलर वेट एक समान हो गया, तो अब यह मोलिकुलर वेट पर नहीं बनेगा। तो दूसरा फैक्टर आते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड, तो इसमें भी ऑक्सीजन है, इसमें भी ऑक्सीजन है, तो दोनों हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है, तो इस पर भी नहीं बनेगा। तो अगला फैक्टर है स्ट्रक्चर, यानी कि ब्रांच। तो जिसमें ब्रांच होता है उस वह आसानी से टूट जाता है, उसका, उसको गर्म करने में कम एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है, इसीलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। तो इसमें आप देखेंगे तो इसमें ब्रांच है और इसमें ब्रांच नहीं है, या फिर ऐसे कह सकते हैं तो यह तो आपको वन डिग्री अल्कोहल कहलाएगा और यह कहलाएगा टू डिग्री अल्कोहल। तो वन डिग्री अल्कोहल आसानी से नहीं टूटेगा, इसको तोड़ने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जबकि इसमें ब्रांच के रूप में अल्कोहल है, ये आसानी से टूट जाएगा। तो इन दोनों में देखा जाए तो इन दोनों का मोलिकुलर वेट अभी एक समान हो जा रहा है, परंतु इसमें ब्रांच नहीं है, इसीलिए इसका जो है कि बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाएगा और इसमें अब ब्रांच के रूप में अल्कोहल इसी इसके बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो सबसे अधिक किसका हो गया आपको, सबसे अधिक हो गया ए का, उसके बाद किसका होगा, तो उसके बाद हो जाएगा आपको बी का हो जाएगा, और बी के बाद किसका बॉइलिंग पॉइंट हो जाएगा, तो बी के बाद हो जाएगा सी। अब आते हैं हम लोग यह जो है कि ए बी सी तो देख लिए, अब यहाँ से यह तीन कंपाउंड में देखते हैं तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर वेट इसका होगा प्रोपेन वन ऑल का, तो उसके बाद हो जाएगा आपको ई, तो सी के बाद हो जाएगा ई, या मॉलिक्यूलर वेट के हिसाब से यहाँ पर घटते हुए क्रम में हम लोग लिख रहे हैं। उसके बाद अब यह आती है इथेनॉल और यह रहेगा मिथेनॉल। तो इथेनॉल का जो कि बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा क्योंकि इसमें दो कार्बन इसका मॉलिक्यूलर वेट अधिक होता है, और मिथेनॉल का कम होगा क्योंकि इसका मॉलिक्यूलर वेट कम होगा। तो इसके जस्ट बाद हो जाएगा आपको डी, ई के जस्ट बाद हो जाएगा डी, और सबसे कम आपको हो जाएगा, आपको सबसे कम हो जाएगा एफ हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग इसका मॉलिक्यूलर वेट हम लोग बॉइलिंग पॉइंट के मोलिकुलर वेट के आधार पर इसका बॉइलिंग पॉइंट हम लोग अरेंज कर दिए। यहाँ पर दोनों का बॉइलिंग मोलिकुलर वेट एक समान था, तो यहाँ पर जब मोलिकुलर वेट एक समान हो तो ब्रांच देख लेते हैं, तो ब्रांच के अनुसार यहाँ इसमें ब्रांच है तो इसका कम हो जाएगा और इसका अधिक होगा, तो इसको हम लोग सजा दिए। अब इसी एग्जाम्पल में ग्यारह दशमलव तीन में एक और क्वेश्चन है जिसका बॉइलिंग पॉइंट को अरेंज करना है, तो आइए अब उसको देखते हैं। यह पहला क्वेश्चन था, इसको अच्छे से पढ़िए समझिए। यदि मोलिकुलर वेट किसी भी कम, दो कंपाउंड का समान हो जाए तो उसको ब्रांच के अनुसार बनाते हैं, अगर ब्रांच भी समान हो जाता है तब हाइड्रोजन बॉन्ड देखते हैं। तो इन दोनों में मोलिकुलर वेट सेम था, इसीलिए ब्रांच देखकर इसे ब्रांच है तो इसका कम हो जाएगा, इसका अधिक हो जाएगा, इसीलिए ऐसा इन दोनों के केस में हुआ है। और बाकी सब तो मोलिकुलर वेट के अनुसार ही अरेंज हो गया है। तो आइए जो भी विद्यार्थी इसको बना लिए होंगे अपने से उसको मिला लेंगे, जो नहीं बनाए होंगे यहाँ पर देख के उसको समझेंगे। अब आइए इसका दूसरा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे कि एग्जाम्पल ग्यारह दशमलव तीन में जो है कि आपको दूसरा क्वेश्चन अभी बनाने जब हम लोग जा रहे हैं, तो दूसरा क्वेश्चन में आपको चार क्वेश्चन लिखा हुआ है, चार गो कंपाउंड का नाम लिखा हुआ है। पहला कंपाउंड का नाम है पेंटेन वन ऑल, और दूसरा जो कंपाउंड है आपका वह दूसरा कंपाउंड है नॉर्मल ब्यूटेन, तीसरा कंपाउंड है पेंटेनॉल और चौथा इथॉक्सी इथेन। तो इन सभी का यहाँ पर स्ट्रक्चर बताया गया है आपको। तो यह जो है कि आपको पेंटेनॉल का जो है कि स्ट्रक्चर है, यह जो है कि ब्यूटेन का स्ट्रक्चर है, यह आपको पेंटेनॉल का स्ट्रक्चर है और यह इथॉक्सी इथेन का स्ट्रक्चर है। तो आइए इसको हम लोग बॉइलिंग पॉइंट के रूप में हम लोग बनाते हैं और सजाते हैं कि किसका बॉइलिंग पॉइंट अधिक होगा। तो बॉइलिंग पॉइंट के लिए हम लोग सबसे पहला फैक्टर देखते हैं कि मोलिकुलर वेट। तो इन सभी किसी भी कंपाउंड में आपको ब्रांच नहीं है। बॉइलिंग पॉइंट को तीन कारक प्रभावित करते हैं। सबसे पहला जो कारक प्रभावित करते हैं बॉइलिंग पॉइंट को, वो उसको कहते हैं मॉलिक्यूलर वेट, दूसरा स्ट्रक्चर और तीसरा जो कि है हाइड्रोजन बॉन्ड। तो यहाँ पर जो है कि हम लोग सबसे पहला फैक्टर पर आते हैं मॉलिक्यूलर वेट। चूँकि इसमें किसी के भी पास स्ट्रक्चर में ब्रांच नहीं है, इसीलिए स्ट्रक्चर पर यह क्वेश्चन नहीं बनेगा। तो मॉलिक्यूलर वेट से पहले हम लोग शुरुआत करते हैं। तो मॉलिक्यूलर वेट से शुरुआत करेंगे तो देखेंगे इसमें पाँच कार्बन है और यह अल्कोहल ग्रुप है, यहाँ भी पाँच कार्बन है और यह अल्डिहाइड ग्रुप है। तो आपको पिछला वीडियो में बताया गया था कि अल्डिहाइड से ज़्यादा जो है कि किसका बॉइलिंग पॉइंट होता है, तो अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट अल्डिहाइड से अधिक होता है। पिछला वीडियो में आपको यह सब समझाया गया था। तो दोनों का मॉलिक्यूलर वेट यदि अल्कोहल और अल्डिहाइड दोनों का मॉलिक्यूलर वेट एक समान आ जाए तो उस स्थिति में अल्कोहल का बॉइलिंग पॉइंट सबसे अधिक होता है। क्यों? क्योंकि यह स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है अल्डिहाइड के तुलना में। तो सबसे अधिक बॉइलिंग पॉइंट हो जाएगा आपको ए का, यानी कि पेंटेन वन ऑल का। उसके बाद आते हैं, यह भी पाँच कार्बन का है तो अल्डिहाइड पर आते हैं हम लोग, यह बी पर आते हैं।
उसके बाद यह जब दोनों का मॉलिक्यूलर वेट के अनुसार देख लिए तब आते हैं यहाँ पर एक कार्बन ब्यूटेन है और दूसरा इथॉक्सी इथेन है। तो यहाँ भी चार कार्बन है, पांचवा कार्बन का काम ऑक्सीजन कर रहा है। तो आपको पहला वीडियो में समझाया गया था कि सबसे अधिक बॉइलिंग पॉइंट किसका होता है, तो मॉलिक्यूलर वेट यदि समान हो जाए तो सबसे अधिक बॉइलिंग पॉइंट होता है आपको अल्कोहल का, अल्कोहल का, अल्कोहल के बाद जो है कि आपको अल्डिहाइड रहेगा, अल्डिहाइड के बाद जो है कि आपको ईथर आएगा और सबसे कम होता है आपको अल्डिहाइड के बाद लिखते हैं आप यहाँ पर हम लोग अल्डिहाइड के बाद होता है आपको ईथर और सबसे कम होता है अल्केन का। यह आपका जो है एक ऑर्डर है, इस ऑर्डर को आप लोग याद रखेंगे। यदि कोई कंपाउंड आपको मिल जाए, कोई क्वेश्चन मिल जाए जिसमें इस तरह से आपसे पूछा जाए तो इस ऑर्डर को याद रखेंगे, ये ऑर्डर आपको बहुत सहायता करेगा। तो इसमें हम लोग देखते हैं कि इसका भी पाँच कार्बन है, यहाँ भी पाँच कार्बन है और यहाँ भी चार कार्बन है, पांचवा कार्बन के स्थान पर यहाँ पर ऑक्सीजन है। तो अल्कोहल, पेंटेनॉल, पेंटेनॉल और इथॉक्सी इथेन, इन सब का मॉलिक्यूलर वेट लगभग लगभग एक समान होगा। तो जब इन तीनों का मॉलिक्यूलर वेट लगभग लगभग एक समान हो जाए तो सबसे अधिक बॉइलिंग पॉइंट किसका होता है, अल्कोहल का होता है, इसीलिए हम लोग ए नंबर में दिए। उसके बाद अल्डिहाइड का आता है तो अल्डिहाइड का लिखे हैं। और ईथर जो है क्या हाइड्रोजन बॉन्ड अल्डिहाइड और अल्कोहल दोनों से कम होता है, इसीलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट दोनों से क्या होता है, कम हो जाता है। तो उसके बाद आ जाएगा आपको ईथर आ जाएगा यहाँ पर डी। और अब आते हैं यहाँ पर ब्यूटेन, तो चूंकि इसमें मॉलिक्यूलर वेट इसका जो है ब्यूटेन का इन बाकी सभी कंपाउंड से कम है, इसीलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम हो जाएगा। तब लास्ट में हम लोग लिखते हैं आपको बी। तो इस क्वेश्चन को बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या ट्राई किए, मॉलिक्यूलर वेट ट्राई किए। यदि मॉलिक्यूलर वेट समान हो जाए अल्कोहल, अल्डिहाइड, ईथर और अल्केन का, तो उस स्थिति में बॉइलिंग पॉइंट का यह ऑर्डर होगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि अल्कोहल स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है, इसीलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे अधिक होगा। तो और जिसका मॉलिक्यूलर वेट कम होता है उसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होता है। तो यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन दिया गया है, हमको समझ में, हमको ऐसा लगता है कि आपको बिल्कुल अच्छे से यह समझ में आ गया होगा। जिनको नहीं समझ में आया होगा वह विद्यार्थी हमको रात को आठ बजे कॉल करके पूछ लेंगे, इसको हम आपको बता देंगे। नंबर सबको तो पता ही है। तो आप लोग जो कमेंट करते हैं वह सर अच्छा पढ़ाए हैं, बहुत क्लियर समझ में आ रहा है, तो देखते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट करते हैं, लिखते हैं, तो देखने के बाद हमको काफ़ी खुशी होता है जो कि चलिए विद्यार्थी लोग को अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है। हुआ क्या है कि देखिए हम लोग पहले से जो है कि वीडियो बनाना उतना अच्छे तरीक़ा से जानते नहीं है, यह तो लॉकडाउन हुआ उसके कारण अब मजबूरी में यह बनाना पड़ रहा है। तो फिर भी अपने स्तर से हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि अच्छे से अच्छे आपको वीडियो बनाकर दिया जाए। उसमें जो भी डाउट होगा आप लोग फ़ोन करेंगे, उसको बताएंगे, हम कोशिश करेंगे उसको सुधारने के लिए।
वीडियो का क्वालिटी भी हमेशा जो है कि आपको कोशिश करते हैं कि अच्छे से अच्छे इम्प्रूव करें। तो जो भी वीडियो का क्वालिटी आपको अच्छा लग रहा है उसके बारे में बताएंगे, और जिसका वीडियो का क्वालिटी अच्छा नहीं हो उसके बारे में तो निश्चित बताएंगे, क्योंकि उस वीडियो को हटाकर फिर उसके जगह पर दूसरा वीडियो बताया जाएगा। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, जैसे जैसे हम इसको सीखते जाएंगे और आपके लिए बेहतर करते जाएंगे। बस आप ध्यान से पढ़िए और घर में रहिए, बाहर नहीं निकलिए। तो अब आते हैं हम लोग यहाँ पर जो है कि यह दो क्वेश्चन बॉइलिंग पॉइंट के आधार पर हम लोग बना लिए, और इसके बाद हम लोग चलते हैं सॉल्युबिलिटी पढ़ने। तो हेडिंग दीजिए सॉल्युबिलिटी, हिंदी मीडियम विद्यार्थी हेडिंग देंगे विलयता। तो आइए यहाँ पर देखते हैं हम लोग सॉल्युबिलिटी यानी कि विलयता। तो सॉल्युबिलिटी क्या होता है, सॉल्युबिलिटी किसे कहते हैं, सॉल्युबिलिटी क्या होता है, विलयता किसे कहते हैं। इसको हिंदी में सॉल्युबिलिटी को विलयता कहा जाता है। तो सॉल्युबिलिटी क्या है, तो किसी भी कंपाउंड का जो है कि वाटर के साथ बॉन्ड बनाने की प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं, सॉल्युबिलिटी कहते हैं। इसको भी पिछले वीडियो में आपको हेलो एल्केन हेलो एरिन पढ़ाया गया था, तो उसमें अच्छे से आपको बताया गया। जिनको भी डाउट हो तो halo alkane halo arene chapter में देखेंगे, जो वहाँ आपको बताया गया सॉल्युबिलिटी किसे कहते हैं, उसका डिफिनीशन लिखाया गया। फिर आपको वहाँ पर उसका फैक्टर लिखाया गया कि कौन कौन से कारक सॉल्युबिलिटी को प्रभावित करते हैं। सेम चीज़ हर चैप्टर में लागू होगा। तो सॉल्युबिलिटी का क्या मतलब है, बॉन्ड बनाने की प्रॉपर्टी को क्या कहते हैं, सॉल्युबिलिटी या विलयता कहते हैं। जैसे कि आपको क्या करते हैं कि एक केजी का पत्थर लेते हैं और पानी में डालते हैं, और एक केजी चीनी लेते हैं पानी में डालते हैं। थोड़ा देर बाद आके देखेंगे तो हो सकता है आपको चीनी पानी में विलय हो गया होगा, चीनी पानी में घुल गया होगा, लेकिन पत्थर जो है कि पानी में नहीं घुला होगा। इसका क्या कारण है, तो कारण यह है कि पत्थर और पानी के बीच बॉन्ड नहीं बना, इसीलिए वह इनसोल्युबल हो गया, नॉन सोल्युबल हो गया, यानी अविलय हो गया। और चीनी और पानी के बीच बॉन्ड बन गया, इसीलिए वह सोल्युबल हो गया, यानी कि पानी में विलय हो गया। तो बॉन्ड फॉर्मिंग प्रॉपर्टी ही सोल्युबिलिटी कहलाती है। यानी कि कोई भी कंपाउंड यदि लिक्विड में डाले और उसके साथ बॉन्ड बना ले तो वह सोल्युबल हो जाएगा, और वह बॉन्ड नहीं बना पाता है लिक्विड के साथ तो वह क्या हो जाएगा, नॉन सोल्युबल हो या इनसोल्युबल होगा। तो सॉल्युबिलिटी किसे कहते हैं आप लोग समझ गए होंगे। अब आते हैं हम लोग सॉल्युबिलिटी को प्रभावित करने वाले कारक। तो सॉल्युबिलिटी को तीन कारक प्रभावित करते हैं, पिछला क्लास में आपको बताया गया था। आइए यहाँ पर भी लिख देते हैं, factor affecting, factor affecting solubility, solubility, solubility को प्रभावित करने वाले कारक। तो फैक्टर अफेक्टिंग सॉल्युबिलिटी में आपको पहला फैक्टर आता है मॉलिक्यूलर वेट। पहला फैक्टर क्या आता है, मॉलिक्यूलर वेट। तो मॉलिक्यूलर वेट यानी कि आणविक द्रव्यमान। तो यह क्या होता है, तो आइए इसको हम लोग समझते हैं मॉलिक्यूलर वेट या आणविक द्रव्यमान क्या होता है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं with, with increase in molecular weight, with increase in molecular weight solubility decreases, solubility डिक्रीजेज, यानी कि हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थी क्या लिखेंगे कि मॉलिक्यूलर वेट यानी आणविक द्रव्यमान के सामने एरो देख के लिखेंगे कि मॉलिक्यूलर वेट बढ़ने से सॉल्युबिलिटी घटता है, विलेयता घटता है। यानी कि यदि मॉलिक्यूलर वेट किसी कंपाउंड का ज़्यादा है तो वह कम घुलेगा और किसी कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट कम है तो वह अधिक घुलेगा। इसको ऐसे भी समझ सकते हैं आप जो है कि एक चम्मच चीनी पानी में डालिए तो घुल जाएगा, दूसरा चम्मच चीनी डालिए वह भी घुल जाएगा, तीसरा चम्मच डालिएगा तो थोड़ा सा कम घुलेगा, चौथा चम्मच बिल्कुल नहीं घुलेगा, नीचे जाके बढ़ जाएगा। तो इसका मतलब है कि जैसे जैसे चीनी का वेट बढ़ा उसका सॉल्युबिलिटी क्या हो गया, घट गया। तो मॉलिक्यूलर वेट बढ़ने से सॉल्युबिलिटी घटता है। दूसरा फैक्टर क्या है, हम लोग आते हैं यहाँ पर, दूसरा फैक्टर लिखते हैं हम लोग स्ट्रक्चर। तो स्ट्रक्चर दूसरा फैक्टर है स्ट्रक्चर। तो जिस किसी कंपाउंड में ब्रांच ज़्यादा होगा उसका जो है कि सॉल्युबिलिटी अधिक होगा, क्योंकि अधिक ब्रांच होने से वह कंपाउंड आसानी से टूट जाएगा और जो पहले टूटेगा वह पानी में अच्छे से घुल जाएगा, पहले घुलेगा, इसीलिए उसका सॉल्युबिलिटी अधिक होता है। तो यहाँ पर हम लिखते हैं with increase in branch, with increase in branch यानी कि ब्रांच बढ़ने से solubility, solubility decreases, with increase in branch solubility decreases, यानी ब्रांच बढ़ता है तो सॉल्युबिलिटी क्या हो जाएगा, इंक्रीजेज, डिक्रीजेज नहीं होगा, सॉरी, सॉल्युबिलिटी इंक्रीजेज, सॉल्युबिलिटी क्या हो जाएगा, इंक्रीज करेगा, क्योंकि जितना ज़्यादा ब्रांच होगा वह कंपाउंड उतना ही अधिक तेज़ी से टूटेगा और जो पहले टूटेगा वह कंपाउंड जो है कि अच्छे से पानी में घुल जाता है, उसका सॉल्युबिलिटी अधिक होता है। तो with increase in branch solubility increases, यानी ब्रांच बढ़ने से सॉल्युबिलिटी क्या होता है, बढ़ता है। अब आइए हम लोग तीसरा फैक्टर देखते हैं। यहाँ पर तीसरा फैक्टर में हम लोग आते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड यानी कि एच बॉन्ड। तो यह बहुत ही जो कि इम्पोर्टेंट फैक्टर है। यह कहता है हाइड्रोजन बॉन्ड की वैसा कंपाउंड जो जल के साथ, वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण करता है वह वाटर में सोलुबल होगा, और जो हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण नहीं करता है वह सोलुबल नहीं होगा। तो कहने का मतलब है कि इसको आप जो अच्छे से समझाते हैं कि अल्कोहल को पानी में डालते हैं हम लोग तो अल्कोहल और पानी के बीच बॉन्ड बन जाता है, इसीलिए वह एक दूसरे में अच्छे से घुल जाता है। लेकिन यदि पानी में हम लोग सरसों तेल डालते हैं तो वह पानी और सरसों तेल दोनों लिक्विड है, फिर भी आपस में नहीं घुलता, इसीलिए कि पानी और सरसों तेल के बीच बॉन्ड नहीं बनता है। तो जो भी कंपाउंड बॉन्ड बनाता है वह सोलुबल होगा, जो बॉन्ड नहीं बनाता वह नॉन सोलुबल होगा। तो हाइड्रोजन बॉन्ड कौन कौन से कंपाउंड बनाएगा, तो जिस किसी कंपाउंड में फ्लोरीन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन होगा वह कंपाउंड हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा, उसका सोलबिलिटी अधिक होगा। और इन तीनों में सबसे ज़्यादा सोलबिलिटी फ्लोरीन वाले कंपाउंड का होगा, उसके बाद ऑक्सीजन और सबसे लास्ट में नाइट्रोजन। तो यह कहना क्या चाहते हैं कि with Increase in hydrogen bond, with increase in hydrogen bond, hydrogen bond बढ़ने के कारण solubility, solubility increases, with increase in hydrogen bond solubility increases, यानी हाइड्रोजन बॉन्ड जितना ही अधिक होगा उस कंपाउंड में वह उतना ही जो है कि अधिक पानी में या जल में विलय होगा। तो यह सॉल्युबिलिटी को प्रभावित करने वाले तीन कारक हैं। अब इस पर जो है कि ज़्यादा कुछ क्वेश्चन आपके बुक में नहीं दिया है, तो फिर भी एक क्वेश्चन हम लोग बनाते हैं। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब किसी भी कंपाउंड में अल्कोहल आ जाए, अल्डिहाइड आ जाए और ईथर आ जाए और अल्केन आ जाए, तो सबसे पहले कौन सोलबल होगा? तो सबसे पहले सोलबल होगा अल्कोहल। क्यों? क्योंकि वह स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण करता है। उसके बाद अल्डिहाइड और उसके बाद जो है कि आपका ईथर और सबसे कम अल्केन। यदि सबका मॉलिक्यूलर वेट एक समान हो तब यह केस हम लोग को लागू होगा कि जो हाइड्रोजन बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बनाता है वो पानी में अधिक सोलबल होता है। तो आइए इस पर हम लोग देखते हैं कि क्वेश्चन बना लेते हैं कि कौन सा कंपाउंड जल में अधिक विलय होगा। तो यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन दिया गया है, which one more soluble in water. तो हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थी लिखेंगे कि निम्नलिखित में कौन जल में अधिक विलय होगा। तो आइए इसको देखते हैं। तो सॉल्युबिलिटी को बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे मॉलिक्यूलर वेट। तो यह एक कार्बन का कंपाउंड, या दो कार्बन, या तीन कार्बन, या चार कार्बन। तो सॉल्युबिलिटी को प्रभावित करने वाले तीन फैक्टर होते हैं। पहला फैक्टर होता है आपको मॉलिक्यूलर वेट, दूसरा फैक्टर है ब्रांच और तीसरा हाइड्रोजन बॉन्ड। तो इन सभी में ब्रांच तो नहीं है और हाइड्रोजन बॉन्ड सब बनाएगा, तो यह दोनों फैक्टर पर निर्भर नहीं करेगा, या यह क्वेश्चन जो है कि ब्रांच और हाइड्रोजन बॉन्ड पर नहीं बनेगा, यह बनेगा आपको मॉलिक्यूलर वेट पर। तो मॉलिक्यूलर वेट कैसे प्रभावित करता है सॉल्युबिलिटी को? तो जिस किसी कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट अधिक होता है वह जो है कि जल में कम घुलता है, उसको घुलने में अधिक समय लगता है, क्योंकि उसका मॉलिक्यूलर वेट अधिक है तो उसमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल अधिक होंगे, उसको टूटने में अधिक समय लगता है, इसीलिए वह जल में आसानी से नहीं घुलता है। तो इस आधार पर हम लोग सबसे सोलुबल कौन हो जाएगा, आपको ए हो जाएगा। तो मोर सोलुबल कौन हो जाएगा, तो सोलुबिलिटी का ऑर्डर देखेंगे तो सबसे सोलुबल हो जाएगा ए, उसके बाद बी, तब सी, और सबसे कम सोलुबल कौन हो जाएगा, डी। क्यों होगा? क्योंकि डी का मॉलिक्यूलर वेट सबसे अधिक है, इसको टूटने में अधिक समय लगेगा, इसीलिए इसका सोलुबिलिटी क्या होगा, कम होगा, और इसका सोलुबिलिटी अधिक होगा। एक क्वेश्चन और हम लोग सोलुबिलिटी पर बनाते हैं, या फिर आपको हम नोट में यहाँ पर लिख देते हैं, सोलुबिलिटी पर आपके बुक में कोई क्वेश्चन है नहीं तो यहाँ पर नोट में लिख देते हैं कि नोट, नोट में क्या लिखते हैं कि यदि मॉलिक्यूलर वेट समान हो अल्कोहल का, अल्कोहल उसके बाद अल्डिहाइड अल्डिहाइड, अल्डिहाइड के बाद आते हैं हम लोग ईथर, ईथर और अल्केन। यदि इन सभी का मॉलिक्यूलर वेट एक समान हो तो उस स्थिति में किसका जो है कि सॉल्युबिलिटी अधिक होगा? तो जो सबसे अधिक स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है उसका सॉल्युबिलिटी सबसे ज़्यादा होगा। तो इन सब में स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड अल्कोहल बनाता है, इसीलिए सबसे जो है कि स्ट्रॉन्ग जो है कि हाइड्रोजन बॉन्ड अल्कोहल बनाएगा तो सॉल्युबिलिटी जो है यहाँ पर सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी तो सॉल्युबिलिटी सबसे अधिक हो जाएगा आपको अल्कोहल का। अल्कोहल के बाद अल्डिहाइड, अल्डिहाइड, अल्डिहाइड के बाद ईथर, ईथर और सबसे कम अल्केन। यह रूल कब लागू होगा? जब सभी का मॉलिक्यूलर वेट एक समान हो तो उस समय यह रूल लागू होगा। सबसे अधिक मॉलिक्यूलर वेट जब सबका एक समान मॉलिक्यूलर हो जाएगा तो उस समय जो हाइड्रोजन बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बनाता है उसका सॉल्युबिलिटी अधिक होगा। तो इन सब में स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड कौन बनाता है? अल्कोहल बनाता है, इसीलिए इसका सॉल्युबिलिटी सबसे अधिक है। तो यह हाइड्रोजन बॉन्ड जो कम बनाता है उसको इधर लिखा गया है और जो हाइड्रोजन बॉन्ड स्ट्रॉन्ग बनाता है उसको इधर लिखा गया है। इसी आधार पर सॉल्युबिलिटी होता है। यानी कहने का मतलब यह है कि सॉल्युबिलिटी जो है, सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है हाइड्रोजन बॉन्ड के। यानी कि जो भी कंपाउंड हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण करेगा, जितना ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा उसका सॉल्युबिलिटी भी उतना ही अधिक होगा। तो यह हमारा जो फिजिकल प्रॉपर्टी था ALCOHOL PHENOL और ईथर का, तो यह आज हम लोग का समाप्त हुआ। एक चीज़ और बताते हैं कि फिनॉल का चर्चा बुक में नहीं किया गया, लेकिन आपको समझा दिया जा रहा है कि फिनॉल में भी ऑक्सीजन पाया जाता है, वह भी हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण करता है, तो अल्कोहल के जैसा वह भी जल में सोलुबल होता है और अच्छे तरह से घुलता है। क्यों घुलता है? क्योंकि उसमें जो है कि हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की क्षमता है। फिनॉल में OH ग्रुप है, बेंजीन के ऊपर OH ग्रुप होता है, तो वह भी जल के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता है और जो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है वह जल में आसानी से विलय होता है। तो आज हम लोग का फिजिकल प्रॉपर्टी समाप्त हो गया ALCOHOL PHENOL और ईथर का। इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है आपके बुक में हम कोशिश किए हैं सब बताने के लिए, यदि कोई छूट गया होगा तो उसको आप बनाइए और नहीं समझ में आए तो हमसे आप पूछ लेंगे। अब अगले वीडियो में हम लोग शुरू करेंगे chemical property of alcohol phenol and ether. तो शुरू करेंगे हम केमिकल प्रॉपर्टी। केमिकल प्रॉपर्टी के बाद यूज पढ़ेंगे, यूज के बाद यह चैप्टर हम लोग का समाप्त हो जाएगा। तो ध्यान देंगे और अच्छे से पढ़ें। और आप लोग का जो कमेंट आता है, कमेंट हम देखते हैं, बहुत अच्छा लगता है हमको, लेकिन जो है कि याद नहीं रहता है कौन से विद्यार्थी जो कमेंट किए हैं, तो इसीलिए आप लोग का नाम नहीं रख पा रहे हैं। लेकिन जो भी विद्यार्थी हैं सभी कोई अच्छे से पढ़ रहे हैं, या कमेंट करने से पता चलता है कि आप वीडियो देखें हैं तभी आप कुछ लिख रहे हैं या समझ रहे हैं, तभी आपको कुछ आ रहा है कि हाँ चलिए लिखें, तो आप बताते हैं तो हमको खुशी होता है। तो आप जितने भी विद्यार्थी हैं वो पढ़ें अच्छे से, और जो भी वीडियो ख़राब हो, अच्छे से नहीं चल रहा हो, या उसका व्यू बड़ी व्यू कर रहे हैं उसका जो है कि धुंधला टाइप का दिखाई देता हो, तो उस वीडियो के बारे में बताएंगे, उसको हम डिलीट करके कोशिश करेंगे उसी के जगह पर दूसरा वीडियो डाल दें। तो अच्छे से पढ़िए और घर में रहिए। अब हम लोग अगला वीडियो में पढ़ेंगे अगला क्लास।